Hello friends, welcome to unique star classes, myself Ravi sir. और वीडियो छोड़ के जाइएगा मत। और हम लोग नेक्स्ट स्टेप में यूपी टेट और सी टेट के क्वेश्चंस करने वाले हैं और विगत वर्षों में पूछे गए क्वेश्चंस भी हम लोग सॉल्व करेंगे। टेट के कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं। जैसे आपको निकालना है अंडर रूट आपका 2025 है, इसका आपको वर्गमूल निकालना है। जैसे कि मैं आपको पिछले वीडियो में वर्गमूल निकालने पर बहुत ही डिटेल बातें की थी, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा। फिर भी मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। बीस पच्चीस मैंने बताया था कि जिस भी संख्या, जिस भी जिस भी परफेक्ट स्क्वायर के लास्ट में क्या हो, पाँच हो, तो क्या करेंगे, जब पाँच है तो वर्गमूल निकालेंगे तो इकाई के स्थान पर क्या आएगा, इकाई के स्थान पर आपका पाँच ही आएगा। और पीछे से आ, कितना डिजिट कट करने के लिए बताया था आपको, दो डिजिट कट करने के लिए बताया था, ठीक है। तो आप क्या करेंगे कि वर्गमूल निकालते समय पीछे से दो डिजिट क्या करेंगे, हम कट करेंगे। अब बचा कितना, बीस बचा। अब बीस देखेंगे कि किसके स्क्वायर के जस्ट बाद है, तो बीस है, चार के स्क्वायर आपका सोलह होता है और पाँच के स्क्वायर पच्चीस होता है। तो बाद नहीं है पाँच के स्क्वायर के, पहले है, किसके बाद है, चार के स्क्वायर के जस्ट बाद है। तो हम क्या लिखेंगे कि इसके नीचे क्या लिख देंगे, चार लिख देंगे। और आपका क्या रहा, पैंतालीस आंसर रहा, ठीक है। आपको क्या करना है कि प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, न तो लॉन्ग डिवीजन मेथड लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर सपोज आपको ये याद नहीं है कि अगर कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर है जिसके लास्ट में पाँच है तो पाँच ही आएगा, जीरो तो जीरो आएगा, एक है तो वन या नाइन आएगा, चार है तो दो या आठ आएगा, नौ है तो तीन या सात आएगा, और छः छः है तो चार या छः आएगा। तो आपको ये याद ही करना पड़ेगा। और लेकिन पाँच के लिए अगर याद नहीं है तो उसके लिए भी एक सिंपल तरीका होता है कि जब भी देखिए कि लास्ट में क्या दे रखा है, पच्चीस, क्या दे रखा है, पच्चीस, तो आपका यूनिट प्लेस पर तो पाँच ही आएगा, पच्चीस दे रखा है तो पाँच ही आएगा, ये हंड्रेड परसेंट है। अब देखिए बीस को ऐसे दो भागों में ब्रेक करिए, बीस को ऐसे दो भागों में ब्रेक करिए कि उनका अंतर कितना हो, एक हो। तो चार और पाँचे कितना, बीस, बीस को ऐसे दो भागों में ब्रेक करिए, उसका अंतर कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए। तो चार पाँचे बीस, और इसमें जो छोटा मान होगा चार, वही आप यहाँ लिख दीजिए, तो आपका क्या हो गया, पैंतालीस आंसर हो गया। जिस भी परफेक्ट स्क्वायर क्लास में अगर पाँच पच्चीस दे रखा है, पच्चीस दे रखा है तो यूनिट प्लेस पर आपका क्या आएगा, पाँच ही आएगा। उसके बाद दो डिजिट कट करके और जो भी पीछे संख्या बच रही है उसको क्या करना है कि दो ऐसे भागों में ब्रेक करना है कि उसका अंतर एक आए, उसका अंतर कितना है, एक आए। तो जो छोटी वाली वैल्यू क्या होगी, यहाँ लिख देंगे, पाँच के पहले लिख देंगे, आपका वही आंसर होगा। जैसे आपकी एग्जाम्पल मैं आपको और बता देता हूँ, जैसे आपको एक सौ दस पच्चीस, एक सौ दस पच्चीस का आपको क्या निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। वेरी सिंपल, देखिए कैसे, पच्चीस है अर्थात पाँच लास्ट में है तो पाँच ही आने वाला है, और पीछे से दो डिजिट कट करिए, बचा कितना, एक सौ दस। एक सौ दस को ऐसे दो भागों में ब्रेक करिए ताकि उसका अंतर कितना आए, एक आए। तो एक सौ दस को दो भागों में ब्रेक करेंगे, इसका मतलब कितना होगा, दस गुणे ग्यारह, दस गुणे ग्यारह, ग्यारह दहा में एक सौ दस, और इसमें जो छोटी वाली वैल्यू होगी दस, उसको क्या करेंगे, पाँच के नीचे लिख देंगे। तो आपका एक सौ दस पच्चीस का जो स्क्वायर रूट होगा आपका कितना होगा, एक सौ पाँच होगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैसे आपको दे रखा है कि अंडर रूट दो सौ अड़तालीस प्लस अंडर रूट इक्यावन प्लस अंडर रूट एक सौ उनहत्तर। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को इसका स्टेप बताऊंगा, फिर उसके बाद आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं कि आपको कुछ करना ही नहीं है, मैं आपको गारंटी देता हूं मात्र देखते ही एक सेकेंड में इसका आप क्या करेंगे, जवाब देने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम स्टेप सीख लेते हैं। स्टेप क्या है देखिए, सबसे पहले होता क्या है कि इसमें जो अंडर रूट है पहले इस अंदर से नीचे से गैप करना स्टार्ट करते हैं, नीचे से या अंदर से नीचे से गैप करना स्टार्ट करते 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 पूरा गैप करते हैं। चलिए पहले इसको हम ज्यों का त्यों लिखेंगे ऐसे, दो सौ अड़तालीस प्लस अंडर रूट इक्यावन और प्लस, अब देखिए एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना होगा, तेरह होगा। तो आप क्या लिख दीजिए यहाँ तेरह, और तेरह लिख देंगे तो ये रूट क्या हो गया, गायब। अब क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड कर लेंगे, दो सौ अड़तालीस और प्लस इन दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा आपका अंडर रूट सिक्सटी फोर आएगा। फिर अब निकाल लीजिए, फिर इस रूट को गैप करेंगे तो दो सौ अड़तालीस और आपका sixty four perfect square number है, तो सिक्सटी फोर का जो वर्गमूल होगा वो कितना होगा, आठ होगा, तो यहाँ आठ लिख दीजिए। फिर क्या करिए, इन दोनों को जोड़िए, आठ आठ सोलह, पाँच दो, दो सौ छप्पन। फिर स्क्वायर रूट गायब करिए तो दो सौ छप्पन का जो स्क्वायर रूट होगा, जो वर्गमूल होगा वो कितना होगा, सोलह होगा। तो जो ऑप्शन नंबर कितना होगा, सी होगा। अगर दोस्तों याद रखिएगा, अगर आप लोग किसी भी कंपटीशन एग्जाम में, चाहे सीटेट हो चाहे UPTET हो, चाहे कोई भी कंपटीशन एग्जाम हो, अगर आप लोग इस मेथड का यूज करते हैं तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा और हमको ऑप्शन मारने हैं। तो देखिए सबसे फास्ट ट्रिक क्या है, हालांकि मैं आपको इसमें दो ट्रिक के बताने वाला हूं। देखिए अगर क्या करिए कि हालांकि जो हम इस स्टेप करने जा रहे हैं, स्टेप भी मत करिए, मुझबानी कर सकते हैं। एक सौ उनहत्तर का जो वर्गमूल होगा मुजबानी तेरह, तेरह में इक्यावन जोड़ेंगे चौंसठ, चौंसठ का वर्गमूल फिर कितना होगा, आठ होगा। आठ में दो सौ अड़तालीस जोड़ेंगे दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन का कितना होगा, सोलह होगा। तो आप क्या कर सकते हैं, सोलह मार सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको इससे भी फास्ट बताने वाला हूं।
मात्र आप देखेंगे और ऐसे क्वेश्चंस का मुजबानी आप क्या करेंगे, आंसर मार देंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ऐसे नंबर दिया है तो सबसे पहले फर्स्ट वाला देखिए, यहां देखिए कि 248, दो सौ बस अड़तालीस, बस मात्र इसी को देखिए, 248 किसके स्क्वायर के नजदीक है या किसके स्क्वायर के जस्ट बाद है। जस्ट हमको बाद देखना है क्योंकि 248 में कुछ न कुछ ऐड ही होगा, सब्ट्रैक्ट तो होने वाला नहीं है, कुछ न कुछ ऐड ही होगा। तो जब भी आपका वर्गमूल होगा 248 के बाद कुछ न कुछ नंबर ऐड होगा। तो देखिए जो 15 के स्क्वायर होता है, 15 के स्क्वायर होता है 225 होता है, तो 15 स्क्वायर रूट आने वाला है नहीं। अब देखिए 16, तो 16 का स्क्वायर कितना होता है, 256 होता है, 256 होता है। तो ये जो आपका दो सौ अड़तालीस है 15 के स्क्वायर के बाद है, 15 के स्क्वायर के बाद है, तो 15 के बाद नंबर क्या आएगी, 16 आएगी। इसका मतलब 248 में कुछ न कुछ ऐड होगा, तो अगली जो परफेक्ट नंबर होगी वो क्या होगी, 16 के स्क्वायर 256। तो आपका जो 248 होगा और 248 में कुछ न कुछ ऐड होगा, तो इसके बाद जो आपकी परफेक्ट स्क्वायर नंबर आने वाली है वो क्या होगी, 256। और 256 किसका जो स्क्वायर रूट होगा वो कितना होगा, 16 होगा। और आप क्या कर सकते हैं कि 16 मुजबानी मार सकते हैं और आपको ऐसा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, न तो इसका वर्गमूल निकालना है, न तो आपको इसका वर्गमूल निकालना है, ठीक है ना, तो आपको ऐड करने हैं। बस देखिए कि 248 किसके स्क्वायर के नजदीक है, और जब मैंने देखा कि 15 के उसका 225 जब भी पड़ेगा 15 के बाद ही पड़ेगा, तो उसके बाद 248 के बाद जो परफेक्ट नंबर है 200 क्या है, छप्पन है, और 256 के स्क्वायर कितना, 16। आप मारिए और क्या कर लीजिए, निकल लीजिए। और ऐसे क्वेश्चनों में आपको टाइम वेस्ट करने की कोई भी जरूरत नहीं है। I hope आपको समझ में आएगा। जी हाँ दोस्तों, एक बार मैं आपसे कहना चाहता हूं कि सचमुच मेरी ट्रिकें अगर आप लोगों को पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक जरूर करिए। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऐसा आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ गया और आपको वर्गमूल निकालना है, तो चलिए हम आपको पहले ट्रिक बताते हैं जो कि मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूं। 9 है तो जब भी कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर है और उसके लास्ट में 9 है, यूनिट डिजिट 9 है, तो आपका क्या आने वाला है, वर्गमूल निकालते समय यूनिट प्लेस पर या तो 3 आएगा या तो 7 आएगा, और पीछे से 2 डिजिट कट करिए और आपका 640, 640 किसके स्क्वायर के जस्ट बाद है? क्या आप लोग बता सकते हैं कि 640 किसके स्क्वायर के जस्ट बाद है? याद रखिएगा दोस्तों, 25 का स्क्वायर जो होता है 625 होता है और 26 का स्क्वायर आपका जो होता है 676 होता है, तो 676 अधिक चला गया। मैंने आपसे बताया था कि अधिक हमको बिल्कुल नहीं जाना है, हमको कम ही रहना है और जस्ट बाद वाला लेना है।
तो छह सौ जो चालीस है जस्ट आपका 25 के स्क्वायर का जस्ट क्या है, बाद है। तो क्या करिए कि 640 के नीचे क्या लिख लीजिए, 25 लिख लीजिए। उसके बाद बताया था आपको कि इन दोनों ऑप्शनों में से कोई एक ही ऑप्शन यहां होने वाला है, कोई एक ही ऑप्शन यहां होगा। अब क्या होगा, कैसे चेक कर, करेंगे, क्या करिए कि जो 25 लिख लीजिए और 25 का सक्सेसर लिख लीजिए, कितना, 26। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करिए, 25 छक्का डेढ़ सौ, कैरी पंद्रह, पच्चीस दूनी के पचास, पंद्रह जोड़ दीजिए, पाँच और पाँच एक छः, और आपका ये क्या इतना हो गया, जीरो, मतलब आपका 650 आ गया। अब देखिए जो 650 आया, 640 से क्या है, उंगली आप यहां रखिए, 640 650 से क्या है, तो आपको जो 640 है छह सौ, छह सौ पचास से कम है। जब कम है तो इन दोनों में कम नंबर क्या है बताइए, तीन है। अब यहां क्या लिखेंगे, तीन लिखेंगे। इसका मतलब जो इसका वर्गमूल होगा 200 क्या होगा, तिरपन। ऑप्शन नंबर आपका क्या, सी होगा करेक्ट। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हैं तो हो सकता है कि आप एक एग्जाम में थोड़ा टाइम लग जाए। अब देखिए कि पीछे से दो डिजिट कट कर दीजिए, तीन या सात आएगा, अच्छी बात है, तीन या सात आएगा, पीछे से दो डिजिट कट कर दीजिए। अब बस आप मात्र ये देख लीजिए कि जो 640 है किसके स्क्वायर के जस्ट बाद होगा, 25 के बाद होगा। और ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखिए, ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखिए कि 25, 25 बस मात्र ऑप्शन नंबर सी में है, जो 25 है मात्र ऑप्शन नंबर सी में, और किसी में आपका 25 नहीं है। तो आप क्या करिए कि बस सी वाला ही ऑप्शन मारिए और निकल लीजिए। और आपको, आपको सक्सेसर निकाल के मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है ना, तो कंपैरिजन करा के, कराने की जरूरत है। आपको क्या करना है कि 640 किसके स्क्वायर के जस्ट बाद है, तो 25 के बाद है। इसका मतलब कि यहाँ पर आपको 25 आने वाला है, तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर सी में 25 दे रखा है, तो ऑप्शन मारिए और यहाँ आपको पूरा कंप्लीट सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मुझे लग रहा है कि इसमें भी आपको हो सकता है कि थोड़ा टाइम लग, लग सकता है, या हो सकता है कि आप सोच ना पाए। एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप लोग, यदि आप लोग चाहते हैं कि स्क्वायर रूट निकालने का, ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने का, जब भी आपको अगर ऑप्शन दिया हो तो ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने का सबसे फास्ट ट्रिक, मात्र एक सेकेंड में बिना पेन और कॉपी उठाए आपको न तीन या सात करने की जरूरत है, ना तो आपको चेक करने की जरूरत है कि 640 किसके स्क्वायर के बाद। अगर आप लोग चाहते हैं, सच में चाहते हैं कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सबसे फास्ट ट्रिक लेकर आऊं, अगर ऑप्शन दिया हो तो ऑप्शन देखते ही, बस मात्र देखते ही उसका आंसर मार दें। लेकिन मैं आपको लोगों को बताने वाला हूं। लेकिन हाँ, मेरी एक कंडीशन है, जब तक कि हंड्रेड कमेंट्स और हंड्रेड लाइक्स नहीं होंगे दोस्तों, मैं आपको बताने वाला नहीं हूं। I hope जब तक कि हमारे मेरे हंड्रेड और हंड्रेड कमेंट्स और हंड्रेड लाइक्स हो जाएंगे तो मैं आपको क्या करने वाला हूं कि एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जो मात्र देखते ही, मात्र देखते ना आपको ना पेन उठाना पड़ेगा ना तो कॉपी उठाना पड़ेगा, और ऐसे क्वेश्चनों को आप क्या करेंगे कि एक सेकेंड में उड़ा देने वाले हैं। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिखा है कि पच्चीस बानवे अपान के अंडर रूट क्वेश्चन मार्क दे रखा है बराबर तीन सौ चौबीस। आपको क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा मान, तो ऐसे क्वेश्चन में अगर क्या करिए कि जहां क्वेश्चन मार्क दे रखा है आप वहां क्या करिए यक्स लिख लीजिए। जो यक्स का मान होगा वही आपका क्वेश्चन मार्क का मान होगा। तो ऐसे कंडीशन में क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो अंडर रूट आपका यक्स इंटू तीन सौ चौबीस बराबर पच्चीस बानवे, under root x is equal to पच्चीस बानवे अपान के तीन सौ चौबीस नीचे चला जाएगा, इंटू में है राइट साइड जाएगा डिवाइड में हो जाएगा। Under root x is equal to, जब आप इसका डिवाइड करेंगे पच्चीस सौ बानवे में जब तीन सौ चौबीस का डिवाइड करेंगे तो आपका आएगा आठ, और आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है तो दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए। जो वर्ग करेंगे तो क्या होगा कि x is equal to आठ का वर्ग कितना चौंसठ, जब दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यहाँ देखिए रूट है, जो वर्ग करने पर रूट क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, गायब हो जाएगा, क्या बचेगा एक्स बचेगा, और जो आठ का जो स्क्वायर होगा चौंसठ होगा। तो ऐसे क्वेश्चनों में क्या करिए, जहां क्वेश्चन मार्क दे रखा है आप वहां एक्स मानिए और क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको सिंपल वे में सॉल्व कर दीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। हाँ दोस्तों, मैं बार बार कह रहा हूं, अगर आपको मेरा तरीका, मेरा जो मेथड है समझ में आता है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए अपने दोस्तों के बीच, ताकि सबको इसका फायदा मिल सके। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन दे रखा है कि 3.1 का होल स्क्वायर, 3.1 का whole square equal to question mark क्या है, और आपका चार ऑप्शन दे रखा है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। वैसे इकतीस का जो स्क्वायर होता है नौ सौ इकसठ होता है, इकतीस का स्क्वायर कितना होता है नौ सौ इकसठ होता है, और यहाँ दशमलव पीछे से एक प्लेसेस पर लगा है, तो स्क्वायर में जो दशमलव होगा पीछे से दो प्लेसेस पर लगेगा, मतलब आपका ऐसे, तो नौ सौ इकसठ, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दे रखा है कि एक हज़ार चौबीस अंडर रूट में एक हज़ार चौबीस माइनस नौ सौ, अंडर रूट नौ सौ का क्या होगा इसका, आपका चार ऑप्शन दे रखा है। तो सबसे पहले चलिए निकाल लेते हैं कि एक हज़ार चौबीस का वर्गमूल क्या होगा।
तो देखिए जब लास्ट में क्या हो, फोर हो, जब लास्ट में क्या हो, फोर हो, तो वर्गमूल निकालते समय स्क्वायर रूट में जो वर्गमूल निकालते समय यूनिट प्लेस पर या तो क्या होगा, दो होगा, या तो क्या होगा, आठ होगा। अब पीछे से दो डिजिट कट करिए, और दस, दस किसके स्क्वायर के जस्ट बाद है, तो तीन के स्क्वायर नौ, चार के स्क्वायर सोलह, जो दस है तीन के स्क्वायर के जस्ट बाद है, तो दस के नीचे क्या लिख लीजिए, तीन। अब तीन लिखिए और तीन का जो सक्सेसर कितना होगा, फोर, उत्तरवर्ती कितना होगा, फोर होगा। मल्टीप्लाई करिए, तीन चौके बारह। अब देखिए अपनी उंगली यहां पर रखिए, दस पर रखिए, जो दस क्या है, दस क्या है बताइए, बारह से कम है, तो इन दोनों में कम नंबर कौन है, दो है। तो इसका मतलब एक हज़ार चौबीस का जो स्क्वायर रूट होगा क्या होगा, बत्तीस होगा। आपको प्राइम फैक्टराइजेशन या लॉन्ग डिवीजन लगाने की कोई जरूरत नहीं है। अब देखते हैं कि जो नौ सौ का वर्गमूल क्या होगा। तो अगर लास्ट में दो जीरो है तो स्क्वायर रूट में एक जीरो होगा और नौ का वर्गमूल कितना होगा, तीन होगा। इसका मतलब जो नौ सौ का वर्गमूल होगा आपका तीस होगा। तो माइनस कर दीजिए, एक हज़ार चौबीस का कितना होगा, एक हज़ार चौबीस का आपका होगा बत्तीस माइनस नौ सौ का कितना होगा वर्गमूल, तीस होगा। और जब माइनस करेंगे तो कितना आएगा, टू। तो ऑप्शन नंबर टू है, हाँ ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जैसे दे, दे रखा है कि सत्तासी के स्क्वायर माइनस छियासी के स्क्वायर, लिख लीजिए सत्तासी के स्क्वायर माइनस छियासी के स्क्वायर क्या होगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ A square minus B square का फॉर्म बन रहा है और आप लोग फॉर्मूला को पता होगा A square minus B square, A square minus B square क्या होता है, फर्स्ट ब्रैकेट में A plus B, second bracket में ए माइनस बी होता है। यहाँ ए की वैल्यू सत्तासी है और बी की वैल्यू कितना है, छियासी है। सॉल्व कर दीजिए, सत्तासी प्लस छियासी फर्स्ट ब्रैकेट में, सेकेंड ब्रैकेट में सत्तासी माइनस कितना, छियासी, ऐड कर दीजिए, सात छः तेरह, आठ आठ सोलह एक, सात छः एक सौ तिहत्तर। अगर आप लोग इसको ऐड करते हैं सत्तासी प्लस छियासी को ऐड करते हैं तो आपका आएगा एक सौ तिहत्तर इंटू इंटू सत्तासी में से छियासी कितना, एक, मल्टीप्लाई करिए एक सौ तिहत्तर। ऑप्शन का एक सौ तिहत्तर है, हाँ ऑप्शन नंबर बी है। एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, जब भी अगर कंपटीशन देने जाइए इस मेथड का यूज बिल्कुल मत करिए। जब भी अगर क्वेश्चन में देखिए कि सत्तासी यहाँ दे रखा है और यहाँ छियासी दे रखा है और बीच में माइनस और स्क्वायर स्क्वायर करके है, मतलब A square minus B square का फॉर्म बन रहा है और इन दोनों नंबर में अगर एक का अंतर है तो आपका डायरेक्ट आंसर, मैंने बोला कि जब भी देखिए कि सत्तासी के स्क्वायर माइनस छियासी स्क्वायर दे रखा है और इन दोनों में अगर एक का अंतर है तो आपको A square minus B square का फॉर्मूला लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है। आपको अगर टाइम बचाना तो मात्र एक सेकंड मारेंगे आंसर निकल लेंगे। देखिए क्या ट्रिक है, इन दोनों को बस आपस में जोड़ दीजिए, सत्तासी और प्लस छियासी। जब भी देखिए कि A square minus B square का फॉर्म दे रखा है और इन दोनों में अंतर कितना का है, एक का है, तो क्या करिए इन दोनों को डायरेक्ट, जो दोनों वैल्यू है सत्तासी और छियासी, दोनों को डायरेक्ट क्या कर दीजिए, जोड़ दीजिए। तो सत्तासी और छियासी को ऐड करेंगे तो आपका एक सौ तिहत्तर आएगा और आपका एक सौ तिहत्तर ही क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। आपको ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है, बस ऐसी कंडीशन देखिए कि जब अंतर एक का हो, दोनों वैल्यू को जोड़ दीजिए, वही आपका आंसर होगा और अपना टाइम क्या हो जाएगा, बच जाएगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपका है अंडर रूट, सॉरी क्वेश्चन आपका है क्यूब रूट तीन सौ तिरालीस माइनस क्यूब रूट दो सौ सोलह। अब यहां देखिए आपको घनमूल निकालना है और इकाई का अंक तीन है, इकाई का अंक तीन है। जब घनमूल निकालेंगे तो यूनिट प्लेस पर क्या आने वाला है, सात आएगा। जब भी देखिए कि अगर आपको घनमूल निकालना है और इसका लास्ट प्लेस आपका तीन दे रखा है, जब घनमूल निकालेंगे तो आपका इकाई का अंक क्या आएगा, सात आएगा। और पीछे से क्या करिए, तीन डिजिट कट करिए, अब कुछ बचा ही नहीं, इसका मतलब जो इसका घनमूल होगा सात ही होगा। माइनस यहां देखिए छह है, जब भी अगर कोई संख्या छह है अगर उसका लास्ट में अगर छह है और आपको घनमूल निकालना है तो इकाई के स्थान पर छह है तो क्या आएगा, छह ही आएगा। और पीछे से तीन डिजिट कट करिए और कुछ बचा ही नहीं, तो सात माइनस छह आपका क्या होगा, एक आंसर होगा। तीन सौ तिरालीस का जो घनमूल होगा सात और दो सौ सोलह का घनमूल क्या होगा छह, और सात माइनस छह कितना, एक, तो ऑप्शन नंबर क्या एक। अगर आपको उसको डिटेल देखना है तो पिछले वीडियो में जाइए और घनमूल किसी भी संख्या का घनमूल निकालने का ट्रिक मैं पिछले लेक्चर्स में कवर कर चुका हूं, वहां जाकर के आप इसका डिटेल आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका एक क्वेश्चन है, तो यहां देखिए कि यहां भी क्यूब रूट है, यहां भी क्यूब रूट है और यहां भी क्यूब रूट है। तो अब एक सिंगल क्यूब रूट बना लीजिए, एक सिंगल क्यूब रूट बनाइए, one sixty nine into twenty five into sixty five कर दीजिए, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर दीजिए, कितना हो जाएगा thirteen into thirteen, twenty five का कितना five into five, sixty five का कितना हो जाएगा तेरह पाँच पैंसठ। अब पेयर बना लीजिए, तेरह गुणे तेरह गुणे यहाँ वाला तेरह, पाँच पाँच पाँच, तीन बार है, और आपको निकालने हैं घनमूल। तो घनमूल में क्या होता है कि तीन का पेड़ बनता है, इसका एक पेड़ बना, इसका एक पेड़ बना, इसमें से एक बाहर निकलेगा और इसमें से एक बार आएगा पाँच, तेरह पाँचे पैंसठ। होता क्या कि देखिए तेरह तेरह तेरह, तीन बार है, यहाँ लिख लीजिए पाँच पाँच पाँच, ये भी तीन बार है तो इसका एक पेड़ बनेगा, तेरह बाहर आ जाएगा, इसका पेड़ बनेगा, एक पाँच बाहर आ जाएगा, तेरह पाँचे पैंसठ, तो जो इसका आपका आंसर होगा तेरह पाँचे पैंसठ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दे रखा है कि cube root zero point zero zero one अपान के one point three three one. देखिए इसमें क्या है कि न्यूमरेटर में पीछे से भी डेसिमल तीन प्लेसेस तक दे रखा है और डिनोमिनेटर में भी हर में भी पीछे से तीन प्लेसेस पे डेसिमल दे रखा है। तो क्या करेंगे, ऐसे कंडीशंस में आपका डेसिमल गायब हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, ऊपर बस बचेगा वन और नीचे कितना तेरह सौ इकतीस का बस घनमूल निकाल लीजिए। जब भी देखिए कि ऊपर और नीचे दोनों का प्लेसेस समान है, इक्वल है, तो आपका डेसिमल जो, जो डेसिमल है आपका गायब हो जाएगा, ऊपर नीचे दोनों से डेसिमल गायब हो जाएगा। अब ऊपर को ऊपर घनमूल निकाल लीजिए, नीचे का नीचे, अपान के तेरह सौ इकतीस का घनमूल, तो एक का घनमूल कितना होगा, एक होगा, और तेरह सौ इकतीस का जो घनमूल होता है आपका कितना होता है, ग्यारह होता है, तो एक बटा के ग्यारह, ऑप्शन नंबर ए। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दे रखा है कि zero point zero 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 one six nine का वर्गमूल क्या होगा। चलिए निकालते हैं। वर्गमूल का मतलब ए वाला सिंबल लगना चाहिए, zero point zero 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 one six nine. जब भी देखिए कि यहाँ एक सौ उनहत्तर है और एक सौ उनहत्तर से पहले जीरो दे रखा है, तो बस आपको जो वर्गमूल निकालना है फिलहाल में एक सौ उनहत्तर का ही निकालना है। तो जो एक सौ उनहत्तर का जो वर्गमूल होता है वह कितना होता है आपका तेरह होता है। और याद रखिए कि इसमें इस संख्या में जो आपका डेसिमल पीछे से छह प्लेसेस पर दे रखा है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो जब हम क्या करेंगे वर्गमूल निकालेंगे, स्क्वायर रूट निकालेंगे, तो जो डेसिमल होता है छह का आधा तीन प्लेसेस पर लगा देंगे। तो यहाँ देखिए one two three, one two three, इसका मतलब जो आपका आंसर होगा zero point zero one three. देख सकते हैं कि मैं जो वर्गमूल मैं जो डेसिमल प्लेसेस जो डेसिमल लगाया हूं पीछे से तीन प्लेसेस पर लगाया हूं, one two three. Option check कर लीजिए, zero point zero one three, option number आपका क्या है, ए है, सिंपल है। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका क्वेश्चन है क्यूब रूट एक सौ पच्चीस बटा के तेरह सौ इकतीस माइनस स्क्वायर रूट वर्गमूल चौंसठ बटा के एक हजार चौबीस। तो क्या करिए कि ऊपर का ऊपर क्यूब रूट और नीचे का नीचे क्यूब रूट, एक सौ पच्चीस का क्यूब रूट ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे होगा तेरह सौ इकतीस माइनस ऊपर का ऊपर स्क्वायर रूट नीचे का नीचे सिक्सटी फोर एक हज़ार चौबीस। एक सौ पच्चीस का जो घनमूल होगा पाँच, तेरह सौ इकतीस का कितना होगा ग्यारह माइनस चौंसठ का कितना आठ, और एक हज़ार चौबीस का कितना बत्तीस। अब इसको कट कट करेंगे, आठ एक कम आठ, आठ चौके बत्तीस, तो होगा आपका पाँच बटा के ग्यारह माइनस एक बटा के चार, पाँच बटे ग्यारह माइनस एक बटा के चार। एलसीएम लेंगे, ग्यारह चौक चौवालीस, तो ग्यारह चौक चौवालीस, चार पाँचे बीस, डिवाइड करेंगे चार का चौवालीस में तो कितना आएगा ग्यारह, माइनस कर दीजिए नौ बटा के चौवालीस, तो ऑप्शन नंबर आपका क्या रहा, ए रहा। और आप अगला स्टेप नहीं जा सकते हैं। देखिए क्या है कि ग्यारह चौक चौवालीस ऑप्शन में क्या है, चौवालीस यहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर क्या मारिए, ए मारिए, और आपको आगे स्टेप सॉल्व करने की कोई जरूरत भी नहीं है, और आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए होगा।